तो hello guys, welcome back to new video session. आप सबका rojgarlive की इस सेशन के अंदर स्वागत है। कल हमने बात करी थी एक Central Bank की रिक्रूटमेंट को लेकर, जिसमें मैंने आपको बताया था कि Central Bank ऑफ इंडिया के अंदर जो सफाई कर्मचारी की वैकेंसी आई है उसके अंदर कितनी पोस्ट है, कैसे आप आवेदन कर सकते हो, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, किस प्रकार से आप जो है इसके अंदर तैयारी करके नौकरी पा सकते हो, क्योंकि मात्र चार महीने के अंदर इसके आपका जो कंप्लीट प्रोसेस है वो हो जाएगा। अब उस वीडियो सेशन के अंदर काफी बच्चों ने ये कमेंट किया था कि सर इसमें ये जो जॉब है वो सफाई कर्मचारी की है, लेकिन क्या इसमें प्रमोशन का कोई प्रावधान है, क्या हम क्लर्क की पोस्ट पर जा सकते हैं या उससे ऊपर की कोई पोस्ट पे प्रमोशन ले सकते हैं, और साथ ही साथ इसकी जॉब प्रोफाइल क्या है, क्योंकि सफाई कर्मचारी के नाम से आपको ये लगता है कि हमें खाली झाड़ू पोछा करना है, तो क्या इसमें आपको झाड़ू पोछा करना है या कोई दूसरी आपकी जॉब प्रोफाइल रहने वाली है। क्योंकि इसमें आपने देखा होगा कि इसमें सब स्टाफ लिखा हुआ है। सब स्टाफ का मतलब क्या होता है, ठीक है, सब स्टाफ का एक कैडर होता है बैंक के अंदर जो सबॉर्डिनेशन का काम करता है, हेल्प का काम करता है। जो मेन स्टाफ होता है जैसे क्लर्क होता है, ठीक है, या जो भी बड़े अधिकारी होते हैं उनके साथ में कोऑर्डिनेशन बिठाने का काम करते हैं, ठीक है, उनके जो भी छोटे मोटे काम होते हैं वो करते हैं। तो क्या इसमें जॉब प्रोफाइल रहेगी, इसको लेकर बात करेंगे, और साथ ही प्रमोशन किस प्रकार से आप ले सकते हो और कितना टाइम प्रमोशन में लगता है, किस किस प्रकार से प्रमोशन होता है, ये सब बातें मैं आपको इस सेशन के अंदर बताने वाला हूं। देखो, आप अगर किसी भी बात को एक देखते ही हल्के में ले लेते हो तो फिर आप जॉब से वंचित रह सकते हो। अब इसके अंदर जब आप समझोगे तब आपको पूरी बात समझ में आएगी कि क्या ये वैकेंसी आपके लिए है या नहीं है। तो मैंने आपको कल के सेशन में ये बताया था कि 20/12/2023 से लेकर आप इसके अंदर 9/1/2024 यानी 9 जनवरी 2024 तक आवेदन कर सकते हो। इसमें योग्यता खाली टेंथ पास चाहिए, मात्र दसवीं पास जो बच्चे हैं वो इसके अंदर आवेदन कर सकते हैं। 18 से 26 आपकी आयु सीमा दी गई है और जो ऊपरी आयु सीमा है इसके अंदर आपको छूट मिल जाती है अगर आप किसी भी रिजर्वेशन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो पिछला जो सेशन अगर आप में से किसी ने नहीं देखा है तो पूरा देख लेना, क्योंकि नोटिफिकेशन की जो भी इंपॉर्टेंट बातें वो मैंने आपको लास्ट वीडियो सेशन के अंदर बताई है। तो आज के वीडियो सेशन का हमारा मकसद ये है कि हम ये समझें कि इसकी जो वर्क प्रोफाइल है, जॉब प्रोफाइल है, वो क्या रहेगी। तो वर्क प्रोफाइल की बात करें तो सबसे पहला इसका जो काम है ये ऑफिशियल है सब, ठीक है, ये आपको ऑफिशियली अवेलेबल मिल जाएगा कि सब स्टाफ का काम क्या होता है। तो पहला काम होता है केस पियोन, केस का काम करना, यानी केस को इधर उधर रखना, केस को समेटना, बंद करना, पैक करना, ये काम रहेगा। बिल कलेक्टर, बिलिंग जो होती है उनको कलेक्ट करना और ड्राफ्टरी का काम रहता है। इसके बाद में डॉक्यूमेंट फिलिंग का काम, यानी कुछ जो फॉर्म वगैरह होते हैं उनको फिल करना, उनको फैक्चिंग करना, ब्रांच मेंटेनेंस करना, यानी ब्रांच को व्यवस्थित रखना, सभी चीजें सही जगह पर रखना, और miscellaneous works as asked by super superiors, जो भी सुपीरियर्स आपको बोलते हैं वो काम आपको करना। तो आप ये मत सोचिए कि आपको खाली झाड़ू पोछा करना है, हर बैंक के अंदर आपको अलग-अलग तरह की जॉब प्रोफाइल मिल सकती है।
देखो, कुछ लोगों को हो सकता है कि ये जो केस पियोन का काम मिले, कुछ लोगों को बिल कलेक्टरी या ड्राफ्टरी से रिलेटेड काम मिले, कुछ लोगों को हो सकता है कि साफ सफाई से संबंधित भी काम मिल जाए, कोई बड़ी बात नहीं। ये नहीं कह रहा कि नहीं मिलेगा, लेकिन सबको एक जैसा काम नहीं मिलेगा। इसके बाद में दिया है टू टेक मनी ऑर्डर, एक मनी ऑर्डर लेना, ये काम भी आपका रहेगा। टू बाय स्टाम्प्स, स्टाम्प आपको खरीदना है, which involves carrying of cash not exceeding five thousand, पांच हजार रुपए तक की जो स्टाम्प्स वगैरह होती है उनको आपको ले जाना लाना। टू कैरी इंश्योर्ड लेटर्स, जो इंश्योर्ड लेटर होते हैं उनको ले जाना लाना। To post office, post office से पोस्ट जो भी आती है उनको लाना या पोस्ट करवाना। To stitch currency note bundle, जो करेंसी नोट के बंडल होते हैं उनको सीलना, उनको पैक करना, उनके ऊपर रिबन लगाना, ये सब काम रहते हैं। To stitch and seal parcel, जो पार्सल आपको भेजना होता है उनको पैक करना। पैकेट्स कंटेनिंग करेंसी नोट्स, जो करेंसी नोट्स के पैकेट होते हैं उनको खोलना, उनको बंद करना। To transit cash from the bank to an office outside और vice versa if unaccompanied by a watchman armed guard. अगर कोई बैंक में वॉचमैन नहीं है, कोई आर्म्ड गार्ड नहीं है, तो उस कंडीशन में आपको निगरानी का काम भी दिया जा सकता है। तो इस तरह के जो तमाम काम है वो आते हैं। यहां पर कहीं भी आपको ब्रूमिंग करने का या झाड़ू लगाने का नहीं बोला गया है, ये सब स्टाफ का काम होता है, ठीक है। इसके बाद में आगे हम बात करें तो ड्राफ्टरी ड्यूटीज के अंदर भी बहुत सारे काम आते हैं, जैसे बिल वगैरह को एक्सचेंज करना होता है, collecting payment for cheque, cheque के लिए पेमेंट कलेक्ट करना होता है, पोस्टल ऑर्डर वगैरह कलेक्ट करना होता है, बैंक और पोस्ट ऑफिस के बीच में जो कनेक्शन होता है वो बनाना होता है। They may also be required to collect cash not exceeding five thousand, ये सब काम हो गया। Simple binding of books and register, books और रजिस्टर की बाइंडिंग करना, उनको व्यवस्थित रखना होता है। प्रेस कॉपिंग यानी कॉपी वगैरह निकालना होता है, ठीक है, प्रिंट वगैरह निकालने होते हैं। फिलिंग इंडिपेंडेंटली लेटर्स, कुछ लेटर्स होते हैं जो भरने होते हैं, और कस्टमर्स वगैरह की हेल्प करने का काम भी इसके अंदर रहता है। तो ये तमाम तरह के काम जो होते हैं वो एक सब स्टाफ को मिलते हैं, ठीक है। तो आप ये अच्छे से समझ लीजिएगा। इसके बाद में प्रमोशन की बात करते हैं कि सर इसके अंदर प्रमोशन किस प्रकार से होता है। तो प्रमोशन के इसके अंदर दो मेथड होते हैं। पहला मेथड है फॉर सीनियोरिटी। सीनियोरिटी क्या होती है, अगर आप इस पोस्ट पे यानी सब स्टाफ की पोस्ट पे आठ साल तक काम कर लेते हैं तो आपको बाद में जो क्लर्क की पोस्ट होती है वो मिल जाती है, या उससे ऊपर की जो सीनियर पोस्ट होती है वो आपको दे दी जाती है। एक तो होता है सीनियरिटी मेथड और दूसरा होता है fast track method. Fast track method में क्या होता है कि डिपार्टमेंट का एग्जाम होता है, उस एग्जाम में आपको बैठना होता है। अगर वो जो स्टाफ का एग्जाम होता है, प्रमोशनल एग्जाम होता है, अगर वो आप क्रैक कर लेते हो तो फिर आप जो है क्लर्क की पोस्ट के लिए प्रमोट हो जाते हो। तो आप अगर एक बार इस बैंक के अंदर जॉब लग जाते हो तो फिर आपके पास में दो अपॉर्चुनिटी रहती है। फॉर एग्जाम्पल, जो बच्चा अभी 18 साल का है या 18 से जो 22 साल का है, वो इस जॉब के लिए सिलेक्ट हो जाता है तो वो लगभग आप ये समझिए कि 26 से लेकर 30 साल के बीच में वो क्या बन जाएगा, क्लर्क की पोस्ट पे बन जाएगा। और आपको पता इंडिया के अंदर 26 से 30 साल के कितने लाख बेरोजगार है, तो जॉब लगना बड़ी बात है, उसके बाद में सारे काम आसान हो जाते हैं, ठीक है। तो एक बात तो ये समझ लीजिए कि आप प्रमोशन लेकर आगे बढ़ सकते हो। अगर आप इंटेलिजेंट हो तो आप जो एग्जाम है, प्रमोशनल एग्जाम है, उसके अंदर बैठ के आप प्रमोशन ले सकते हो, ठीक है। अब आपके पास में ये अपॉर्चुनिटी है, आप किस प्रकार से इसको लेते हो ये आप लोगों पर डिपेंड करता है। और तमाम तरह की जानकारी और तमाम तरह की तैयारी के लिए आपको क्या करना है, Dhora Classes एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है गूगल प्ले स्टोर से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। हेल्पलाइन नंबर अस्सी चौरानवे चौदह पच्चीस चौरासी, इस नंबर पे किसी भी प्रकार की सहायता के लिए आप फोन कर सकते हो। अभी भी कोई सवाल आपका बचा, आप कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। जो भी नए बच्चे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। आगे हम डिस्कशन करेंगे कि इसका डिटेल सिलेबस क्या रहेगा, किस प्रकार से आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं, किस प्रकार से इसमें सेफ स्कोर रहेगा, कैसे आप बेहतरीन तैयारी कर सकते हो, ये सारी चीजें हम आगे आने वाले वीडियो सेशन के अंदर समझने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आपको ठीक लगी है। तो वीडियो सेशन को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कोई भी सवाल है तो कमेंट करना मत भूलिएगा। ओके, थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।